हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है Naino Tricky kitchen में, जहां परफेक्ट ट्रिक से दिया जाता है परफेक्ट जायका। आज हम बनाएंगे परफेक्ट खस, मेथी खस्ता पराठा, जिसे बनाना है बहुत आसान और खाने में है बहुत टेस्टी और हेल्दी है। कोलेस्ट्रॉल कंट्रोल करती है, डायबिटीज़ पॉइंट ऑफ व्यू से भी यह बहुत हेल्पफुल है। तो हम शुरू करते हैं। हमने मेथी को धोकर बारीक बारीक काट लिया है दोस्तों। प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक सब्सक्राइब ज़रूर करना, आप भूल जाते हैं। मैं धोने कर ही काटें दोस्तों, क्योंकि इसके न्यूट्रिएंट्स निकल जाते हैं। अब मैं इसमें सारे मसाले ऐड कर लूँगी दोस्तों। इसमें मैंने कॉर्नफ्लोर लिया है, ऐड किया है वन टी स्पून, ताकि जो नमी आई होगी धोने के बाद वो नमी ख़त्म हो जाएगी। तो इस अच्छे से मिला लेंगे चारों तरफ से। अब इसमें हम अपने सारे मसाले ऐड करेंगे। हाफ टी स्पून मैंने कोरिएंडर लिया है, धनिया पाउडर लिया है, मैंने इसमें मिर्च डाली है, किचन किंग डाला है हाफ हाफ टी स्पून, और उसमें मैंने जो है साल्ट डाला है। अब सारे इसको स्टफ़ को हम अच्छे से मिक्स करके एक तरफ रख देंगे। दूसरी साइड हम आटा लगाएंगे। आटे में हम थोड़ी अजवाइन लेंगे, अजवाइन को क्रश करके डालेंगे। अजवाइन हेल्थ और point point of view से दोस्तों हमारे डाइजेशन के लिए बहुत अच्छी होती है, तो इसे ज़रूर डालें, स्किप ना करें दोस्तों। इससे इसका टेस्ट भी बहुत अच्छा बढ़ जाता है। और दूसरी तरफ दोस्तों हम इसमें थोड़ा साल्ट भी ऐड करेंगे और अच्छे से लगाएंगे। और ऑयल हमने क्रिस्पी बनाने के लिए, हमारा पराठा खस्ता बने, थोड़ा सा क्रिस्पी रखने के लिए हमने इसमें डाला है। अब हम अपना आटा तैयार कर लेंगे। और एक बात का ध्यान रखना दोस्तों, जो इसका पलोथन तैयार करो उसमें थोड़ा सा सूजी और बेसन को भून लीजिएगा। तो उससे अगर आप भून कर बनाते हो, पलोथन यूज़ करते हो, तो आपका टेस्टी, आपका पराठा और भी ज़्यादा टेस्टी हो जाएगा, क्रिस्पी हो जाएगा। ये देखिए पराठे मैंने स्क्वायर शेप दी है अपने पराठे को, आप अपने हिसाब से कोई भी शेप दे सकते हैं। इस ये मैंने शेप दी है कि इससे मुझे देखने में भी पराठा थोड़ा अच्छा लगता है और इसमें टेस्ट भी, हाँ टेस्टी तो है ही दोस्तों ये। और इस तरह से इसे बेलते जाएंगे। स्क्वायर शेप देने के लिए राउंड देनी है तो आप जैसे बनाते हैं वैसे बना लीजिएगा। अब ये देखिए दोस्तों, ये मैंने बना लिया है। अब मैं इसको सेकूँगी। और ये मैं मैंने सेकने के लिए दोस्तों एक बात का यहाँ पे ध्यान रखना कि ये धीरे धीरे ही सिकता है, क्योंकि मैंने जो अपना पलोथन है वो सूजी और आ, और बेसन का है, तो इसको थोड़ा सा पकने में हल्का सा टाइम लगेगा। तो पर ये क्रिस्पी और खस्तापन इसका बहुत ही अच्छा आने वाला है दोस्तों, और ये बहुत ही टेस्टी लगेगा और आप इसको भूल नहीं पाएंगे इस टेस्ट को। तो ये लीजिए तैयार है पराठा। Thank you for watching.